हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सहब आज हम आपको दिखा रहे हैं इसनेक प्लांट तो देखी मेरे गार्डन है मेरे गार्डन के पीछे मतलब मेरे घर के पीछे इसनेक प्लांट है तो इसमें से हम पौधा निकाल दी है देखी इसमें नीचे नीचे छोड़े जो प्लांट निक काल ली हूं है तो अब इसको हम घर के अन्दर छोटी से कंटेनर में लगाएंगे तो इसमें जो छोटी-छोटी प्लांट है ना तो उसको हम छोटी से कंटेनर है कि तो मैं यहां से भी देखिये यहां भी मेरा है बहुत सारा इसमें भी स्नेख टांट है यहां से भी मैं स्काली हूं तो हम इसको एक छोटे छोटे कंटेनर में घर के अंदर लगाएंगे दो चलिए देखी ए गमला है इसमें मैं इसमें मैं इसमें दिखिए यहाँ पे छोटे-छोटे मेरा कंटेनर है यह पाइप का है तो इसमें होल नहीं है बिना होल का ही हम लगा सकते हैं घर के अंदर और घर के अंदर आप लगाओगे तो आपको बाहर रखने के जब्लत भी नहीं है इसने प्लांट ऐसा है कि यह बिना धूब का भी कई साल तक रहता है और बढ़ता भी है और बहुत सारे उसके पब्स भी आते हैं तो मैं आपको आगे दिखाऊंगी तो मैं एक छोटी-छोटी सी दू इंच का कंटेनर है तो मैं इसमें लगाऊंगी और इसमें दिखिए मेरे घर में जो पीछे गार्डन है मतलब गार्डन थो इसमें लाती हूं जो राख गूबर का खाद मिट्टी सब मिला होता है तो हम उसी में अपने प्लांट को ग्रो करते हैं मेरे को खाद का जरूत नहीं पड़ता है और ऐसे इसनेक प्लांट में खाद की कोई जरूत नहीं है अगर आपके आसपास कोई भी मिट्टी हो तो तो आप अराम से बीना खात का भी आप इसको लगा सकते हैं नॉर्मल मिट्टी में तो मैं देखी मैं छोटा-छोटा पवधा कलेक्ट कर रही हूं छोटा-छोटा प्लांट जो कि इसमें अच्छे से आ जाए बड़ा-बड़ा प्लांट इसमें नहीं लगा पाएंगे हम तो जो छोटा होगा उसरिक्व कूम लगांगे अगर बड़ा-पार लगाएंगे तो यह मतलब दो इस इंज का कंटेनर थे इसमें के संभल भी नफयागा तो मैं छोट-चोटा प्लांट को अलाक कर लूगी और इसमें चोटे ही बने रहेंगे जादा इसमें बड़ा नहीं होगा और छोटे-चोटे प्लांट देखने में भी सुन्दर लगते हैं और घर में आप इसको लगा के कहीं भी आप इसको सजा सकते हैं अपने पतब कहीं पी आप विंडो की पास या फिर आप कुछ ऐसे समझ में मतलब आप इसको घर में सजावटी-पोदे के तार पिर आप इसको अपने घर के अंदर रख सकते हैं और आप छोटे से कप में अगर आपके घर में कप है या फिर छोटे से कुछ भी है तो आप उसमें आप बिना होल किये हुए अराम से इसको आप लगा सकते हैं यह प्लांट सड़ता भी नहीं है और खराब भी नहीं होता है तो मैं उसको देखे जो बड़ा प्लांट है उसको तो देखे मैं अच्छे से इसको मिट्टी इसमेर आता है जमा हुआ तो मैं इसको अच्छे से धोलूँगी अच्छे से आप भी दोलीजियेगा और फिर हम इसको आराम से सबको धोके रख लेते हैं और हम फिर आराम से इसको लगाएंगे छोटी-छोटी कंटेनर में तो लगा सकते हैं तो देखिए मैं इसको मैं सफाइचे लोटा है थोड़ा सफाइचे- Marx है तो सब को देखना पड़ता है देखिए इसमें दो प्लांट है तो मैं हटा ले रही हूं तो इस तरह से मैं इसका जो अच्छे से सफाई करके और इसको हम पधोगी जो जड़ होती है उसको हम अच्छे से सफाई कर लेंगे ज्यादा बढ़ा रूट खसी उसमें monopoly Christianity में नहीं हो पाइए कितने संदर संदर छोड़ी पौधे हैं तो आप इसको अगर अपने घर के अंदर लगाओगे तो ऐसा लगता है जैसे कि मतलब नकली पौधा है और देखने में बहुत संदर लगता है तो मैं आपको लगा के दिखाऊंगी और यह प्लांट बहुत यह आसानी से लग जाता है और कि आपको एक महीना दो महीना मतलब आप इसको एक महीना थन्डी मतलब जразу यह पानड़ तो एक अक सप्ता में दीजिए लेकिन-ठंडी में ओगर एक महिना भूल जाते ickers hoeEM हैं यह किल भूल महीन हो जाता है लीकिन अखर हो जाता है तो फ्लांट मरताने हैं कि मैं इससे मिट्टी ने लेती हूं और ज़रां रिहां टिकशए फिर हम प्लांट लगाएंगे हो दीना केmeश से टाल से एकने दू दॏ लेंगे किद्वाम प्लांट q qt आपके घर में ऑक्सिजन वाक्सिजन देते हैं और हवाको सुथ करते हैं तो आप इस तरह से अपने हर में मैं में इसमें मिटटीουν भर लिए से ओसे अपको पाण दलना है तो डाल यैप ज़िए अगर यह यह द्याल की अंदर काriel गिला है तो व कर देंगा तो आप च्समें 15 दिन में कर सकते हैं लेकिन गर्मी के सब्सक्राइब कोई डिक्षत नहीं है किस तरह से सारे अठी प्लांटिको लगा लेती हुँ छोटी से कंटेनर में और फिर मैं आपको दिखाती हूं देखिए मेरा चोटे से कंटेनर है और फिर मैं इस में अच्छे से लगा लेती हूं और फिर मैं आपको दिखाती हूं अपने चुटे-चुटे से पौधे तो देखिए मैंने सारे कंटेनर में लगा लिया है अपने पौधे को और देखिए कितने सुन्दर छुड़ए दिख रहे हैं अच्छे भी दिखते हैं और जब अच्छे से लग जाएंगे ना तो इसमें बहुत सुन्दर सुन्दर मतलब पौधे अच्छे दिखेंगे और यह बड़े-बड़े हैं इसको मैं बाहर के लिए रख दे रही हूं उस और कितना अच्छा लग रहा है न तो आप भी इस तरह से अपने घर के अंदर लगा सकते हैं और इसको कभी भी आप धूप में नहीं भी निकालोगी तो भी चलेगा इस्पाइडर ग्रास है नागदॉन वाइट वाला और यह कैक्टरस है कैक्टरस को घर में नहीं रखा सा तो इसमें इसनेक प्लांट को भी मैं इसके अंदर अभी सेट कर रही हूँ चली मैं सेट करने के बाद आपको दिखाती हूँ देखिए मैं जो ही पौधा में लगाई थी इसनेक प्लांट का तो इसको भी मैं सेट कर ली और इसको मैं कभी भी धूप में नहीं निकालोंगी यह ऐसे ही चलता रहेगा और ऐसे ही बने रहेंगे पोधे और सुन्दर दिखेंगे तो आप इस तरह से इसने प्लांट लगाईए अपने घर के अंदर और यह बहुत ही आसान से लग जाते हैं खराब भी नहीं होते हैं तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? जरूर बताईएगा और आप भी अपने घर में पोधे लगाईए तो चलिए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब जरूर करिए बाई बाई